नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, हर अक्षर का कोई ना कोई महत्व होता है, क्योंकि शब्द ही ब्रह्म है। जो भी मुंह से उच्चारण होने वाले शब्द हैं, अक्षर हैं, वो ब्रह्म हैं, परमात्मा हैं। और सबका पृथक पृथक जो है लक्षण होता है, पृथक पृथक उनके फल होते हैं। तो उनमें से ए बी सी डी में से मैं आपको h akshar का राशि और उसका भविष्य बताने का प्रयास कर रहा हूं। देखिए, एच में ही, हु, हे, हो, ये अक्षर कर्क राशि में आते हैं। ही, हु, हे, हो, ह अक्षर जो है ये मिथुन राशि में चला जाता है। लेकिन ही, हु, हे, हो इन अक्षरों का की राशि बनती है कर्क, और कर्क का स्वामी होता है चंद्रमा। आप ये देखिए कि जब आकाश में आप चंद्रमा को देखते हैं तो मन और मस्तिष्क के अंदर शीतलता पैदा होती है, आकर्षक होता है। तो उसी प्रकार इस राशि से संबंधित जुड़े हुए जो व्यक्ति होते हैं वो भी आकर्षित करने वाले होते हैं। उनको देख करके भी मन के अंदर शांति और शीतलता की प्राप्ति होती है। कर्क राशि होने के कारण से जीवन में इनके उतार और चढ़ाव बहुत होते हैं। कभी तो ये बहुत अच्छी उन्नति कर जाते हैं, कभी इनकी अवनति होती है, क्योंकि चंद्रमा भी पंद्रह दिन घटता है और पंद्रह दिन बढ़ता है। इस व्यक्ति, इस राशि के व्यक्ति एक तो भावुक होते हैं, हर किसी की सहायता करने वाले होते हैं, किसी को दुखी देख करके दुखी हो जाते हैं और दूसरे को सुखी देख करके प्रसन्न होते हैं। इसी के साथ साथ जैसे आप कोई पिक्चर देख रहे हैं और पिक्चर के अंदर कोई गंभीर और करुणा का कोई सीन आ गया तो आपके आंखों से आंसू गिरने लग जाते हैं। ऐसे भावुक हो जाते हैं, रोते नहीं हैं लेकिन रोने से कम भी नहीं होते। कभी-कभी ऐसे सीन देख करके इनके मन के अंदर ही उठती है।
संगीत प्रिय होते हैं, लेकिन बाहर नहीं गाते हैं। ये बाथरूम सिंगर होते हैं, यानी अंदर ही अंदर गुनगुनाते रहते हैं, थोड़े से लज्जावान भी होते हैं। कोई भी व्यक्ति इनको दबा सकता है, हर किसी के सामने दब जाते हैं। अहित तो ये अपने जीवन में कभी किसी का करते ही नहीं है। किसी के द्वारा दिए गए नुकसान को ये बर्दाश्त कर लेते हैं और बहुत बार इनके भोलेपन के कारण से लोग इनसे अपना स्वार्थ सिद्ध कर लेते हैं, इनको धोखा मिलता है। लेकिन दाम्पत्य जीवन इनका बहुत सुंदर होता है, बहुत बढ़िया होता है। सहगामिनी बहुत सुंदर होती है और जीवन पर्यंत साथ देने वाली होती है। तो ये जीवन में उत्थान करते हैं, लेकिन इनके दोनों चीज चलती हैं, उत्थान पतन, उत्थान पतन, उत्थान पतन, ये जो है इनके साथ में चलता रहता है। तो ये जानकारी मैंने आपको h akshar वालों के लिए दी। बाकी इनके लिए मोती इनका सबसे लाभदायी रत्न होता है। सोमवार का दिन इनके लिए बहुत शुभ होता है और इसके साथ साथ सफेद colour, cream colour, dull white colour, ये इनके लिए बहुत शुभ हुआ करते हैं। तो ये जानकारियाँ मैंने आपको दी। बाकी जानकारियों के लिए आप इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से जो है संपर्क करके और कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके जो भी आप जानकारी चाहते हैं, चाहे वो ज्योतिष से संबंधित है, चाहे वो वास्तु से संबंधित है, व्यापार, शादी, संतान, स्वास्थ्य, किसी से भी संबंधित है, आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन पांच चीज़ों का होना आपका बहुत ज़रूरी है। जन्म की तारीख हो, जन्म का महीना, सन, समय और जन्म स्थान, ये होना बहुत ज़रूरी है। उसके बिना हम आपकी सेवा नहीं कर पाएंगे। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा-पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि।
राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी website है W W W dot Shree Vashishth dot com.